शेहर की लेटिस्ट खबरों के लिए नियूस को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं चोबिस फरवरी की राद दुनिया को अल्विदा कहचुगी श्री देवी की अस्थियों को लेकर कपूर परिवार हरिद्वार पहुँचा जहां उनकी अस्थियां विसलजित की गई हरिद्वार के वियाईपी घार पर श्री देवी की अस्तियों को लेकर उनके पती बोनी कपूर के साथ साथ अनिल कपूर, संदीप मारवा और नेता अमर सिंग भी पहुँचे बोनी कपूर ने श्री देवी की आत्मा की शान्ति के लिए जुना खाडे के पीठा दिश्वर स्वामी अवदेशानन्द गिरी महराज के यहां एक शान्ति पाठ भी करवाया इससे पहले ये सभी देहरादून के जोली ग्रांट हवाई अड़े पहुँचे थे जहां उन्होंने मीडिया से दूरी बना कर रखी आपको बता दे श्री देवी की अस्थियों को रामेश्वरम में भी विसर्जित किया गया था मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक 1993 में श्री देवी मसूरी, हरिद्वार और रिशिकेश में शूटिंग के दौरान आई थी उसी दौरान श्री देवी ने इच्छा जाहिर की कि जब भी समय मिलेगा हरिद्वार की हरकी पोड़ी पर दर्शन करने जरूर पहुँचेंगी जीते जी भले ही श्री देवी हरिद्वार ना आपाई हो लेकिन कपूर परिवार ने उनकी इस इच्छा को ही पूरा करने के लिए अस्थिया हरिद्वार की पवित्र गंगा नदी में विसरजित करने का मन बनाया अस्थिया